अध्याय चवालीस त्वीती विश्व युद्ध तथा भारत का स्वतंत्रता की ओर बढ़ना 1949 में ब्रिटिश राज का समय रस्तार विधाता ने केवल आठ वर्ष नियत किया था परंतो अमरत्व का भ्रह्म लंडन तथा दिल्ली में पून रूप से बना हुआ था जियों ही सितंबर 1949 में विश्व युद्ध का दैतिय संसार के रंगमंच पर आया अंग्रेजी सरकार ने भारतिय विधान मंडल से नाम मातर भी परामर्श किये बिना भारत की ओर से युद्ध खोशना कर दी इस पर कॉंग्रेस कारिकारनी ने विरोध प्रकट किया और 14 सितंबर 1949 को एक द्रस्ताव में यूं कहा भारत के ओर से युद्ध और शान्ती के प्रेशनी कर्णरने भारतिय लोग ही करेंगे हम किसी ऐसे युद्ध से सम्मंधित नहीं हो सकते अत्वा उसमें सायोग नहीं दे सकते जो सामराजिवादी नीतियों पर आधारित हो और जिसका उद्धेश भारत तथा अनी इस्थानों में सामराजिवाद को द्रढ़ करना हो समीती ने मांग की कि अंग्रेजी सरकार ये खोशना करे कि युध्य का उद्धेश जनतंत्र और सामराजिवाद के विशे में क्या है और ये भारत पर कैसे लागू किये जाएंगे क्या भारत से स्वतंत्र राष्टर के रूप ने व्यवाहर किया जाएगा युध्य की पश्चात प्रादेशिक स्वाश्यासन कॉंग्रेस ने जो आश्वासन मांगे वे नहीं मिले अभी दू कुछ अन्मने से वाक्यांश अथ्वा पवित्र भावनाएं प्रकट की गई अतैव साथ कॉंग्रेस मंत्री मंडलों ने त्याग पत्र दे दिये और उन प्रांतों का शासन 1935 के एक्ट की धारा ते रानबे के अधीन गवर्नरों को सौप दी गई जिन्ना ने इसे मुक्ति दिवस के रूप में मनाया क्योंकि देश को कॉंग्रेस से छुटकारा मिल गया था केवल सिंध पंचाव और बंगाल में लोकप्रिया मंत्री मंडल कारे करते रहे लोगों को आश्वासन देने के लिए वाइस्राइल लॉड लिन लिथगो ने ये घुशना की कि युद्ध के बश्चाथ जितना शेक्र हो सकेगा वेस्ट मिन्सिस्टर जैसा प्रादेशित स्वश्चासन देना ही अंग्रेजी सरकार का उद्देशी है अर्थाप जो 1935 के एक्ट के अनुसार नहीं मिला वो अब युद्ध के बश्चाथ मिलेगा परंतु कॉंग्रेस तो नौ नकद नौ तेरह उधार जाती है अगस्ट 1940 का प्रस्टाव जोन 1940 में अंग्रेजी सेना की फ्रांस में करारी हार हुई और फ्रांस में जर्मनों के आगे पून तया घुटने तेख दिये अंग्रेजों ने एक और प्रस्टाव रखा जिसमें वाइस्राएन ने कहा एक, राजनेतिक दलों के बीच मदभेदों के होते हुए भी वाइस्राए की कारिकारिनिक अविस्तार और एक युध परामर्श दात्री के कठन करने में और विलंब नहीं किया जा सकता 2. सरकार ने अल्पसंख्यकों को पूर्ण महत्व प्रदान करने का विश्वास दिलाया 3. अपने उत्तरदायत्वों को निभाते हुए रक्षा अल्पसंख्यकों के अधिकार रियासतों से संधियां और अखिल भारतिये सेवाएं इत्यादी के प्रशन को ध्यान में रखते हुए अंग्रेजी सरकार इस विचार से सहमत है कि नया संविधान बनाना मुख्यताह भारतियों का अपना उत्तरदायत्व है और वो भारतिये जीवन की सामाजिक, आर्थिक और राजनेतिक धारणाओं पर निर्भर होगा प्रेश्ठ चार सो नौ चार, चौकि इस समय जब हम जीवन और मृत्यू के संगर्श में लगे हैं, ये समस्या हल करनी संभव नहीं है ब्रेटिश सरकार, ये विश्वास दिलाती है कि युद्ध के समाप्त होते ही, वो ऐसी व्यवस्था करेगी, जिसने भारतिये राजनेतिक जीवन के मुखे तत्वों के प्रतिनिती नए सम्मिधान के रूप रेखा तयार करें पांच, और इस बीच ब्रेटिश सरकार ये आशा करती है कि भारत के भिन भिन संप्रताय तथा वर्ग भारत को राश्ट्र मंडल के पौन और बराबर सदसे बनने में हमसे सहयोग करेंगे और थात युद्ध में पौन रुपेंड सहता करेंगे ये खोशना एक बहुत महत्व पौन प्रगती थी क्योंकि इसमें इस पश्ट कहा गया था कि भारत का संविधान बनना भारतियों का अपना अधिकार है और इस पश्ट प्रादेशिक स्वाश्यासन के प्रतिग्या की गई थी परंतो कॉंग्रिस ने ये प्रस्ताव अज्विकार कर दिया जब आहरलाल नेहरू ने तो प्रादेशिक स्वाश्यासन की धारना को ही ठुकरा दिया परंतो मुस्लिम लीग ने इस खोश्ना का वो भाग जिसमें ये प्रतिग्या थी कि भावी संदिधान उनकी अनुमती से ही बनेगा उसका स्वागत किया इसके अतिरत उसने ये भी कहा कि भारत का बंटवारा ही इसकठिन समस्या का हल है जैसी आशा थी कि ये प्रस्ताव निस्फल रहा भारत राजी सचीव शुडी एल एस एमरी ने कहा कि आज मुख्य जगड़ा रिटिश सरकार और स्वतंत्रता मांगने वाले तत्वों में नहीं है अपितु भारत के राश्ट्रिय जीवन के भिन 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 तत्वों में है 1942 का क्रिप्सका शिष्टमंडल समस्या बनी रही और युध्य चलता रहा दिसंबर 1941 में जापान भी युध्य में धूरी शक्तियों की ओर से सम्मिलत हो गया अतयव 1942 के आरंभ में अंग्रेजों ने पुनहा राजनैतिक गुथी को सिल्छाने का प्रैट्न किया मार्च 1942 को ब्रेटिश प्रधान मंत्री चर्चिल ने एक खुशना की कि युध्य मंत्री मंडल ने भारत के विशय में एक मत होकर कुछ निर्ने किये हैं और हाउस ओफ कॉमन्स के नेता सर स्टेफर्ड क्रिप्स भारत जाकर स्वैम नेजी विचार विमर्श से अपने आपको संतुष्ट कर इस निर्ने से लोगों को अवगत कराएंगे और ये निर्ने एक नियाय पून और अंतिम निर्ने होगा और अभिश्ट मंता भी ज़ेश था कि वो न केवल बहुत संख्यक हिंदूं से ही आविशक सहमती प्राप्त करें अभी तु सबसे अधिक संख्यक अल्प संख्यक जाती मुसलमानों से भी सहमती प्राप्त करें भारत पहुँचते ही सर स्टेफर्ड क्रिप्स ने प्रस्तावित मस्यदा कारी-कारी परिशत के सनमुख रखा 23 तीन 1942 को और दो दिन परश्याद भारतिय नेताओं के सनमुख 29 मार्च को ये प्रस्ताव एक पत्रकार सम्मेलन में जनिता के सनमुख रख दिया गया इसके परश्याद लगभग 15 दिन बाचीच चलती रही परंतु असपल रही महत्मा गांधी न इस परकार था एक युजि समाप्त होते ही निमन लिखे थी रीती से भारतियों का एक निरवाचित नेका boundaries बनाया जाएगा जो कि भारत के लिए एक नया सम्मिधान बनाएगा दो इस सम्मीधान सभा में भारती र्यासतों को भी सम्मिलित करने का प्रबंध किया जाएगा इस्थिती में बना रहे फिर जब वो चाहे इस तम्मिधान में सम्मिलित हो सके। ना सम्मिलित होने वाले प्रांतों को भी वही बदप्राक्ट होगा जो की शेश भारतिय संख को होगा। कोई अन्य भारती रियासत इस सम्मिधान से संबंध बनाए अत्वा नहीं परन्तों ये आवशक होगा कि इस नई परिस्थिती में इनसे संथी संबंधों की आवशक्त अनुसार परिबर्दित किया जा सके। परन्तों वो मुख्य भारतिय लोगों की नेताओं का तुरंत और प्रभावशाली ठंग से राष्ट्र मंडल और सयुक्त राष्ट्र के कारी में योगदान चाहती हैं ताकि वे उस कारी के जो भावी भारतिय स्वतंतरता के लिए अत्यंत आवशक हैं निभाने और पून क परने में सवक्रिय तथा निर्मान कारी साहता कर सकीं इस प्रस्तावित घोष्णा के मुख्य अंग इस्त्रकार थे प्रादेशिक शासन स्वतंतरता और देश के विभाजन की संभावना और शक्ती हस्तांतरत होते समय अल्प संख्षकों की रक्षा के संबंध में संधी कर जब तक नया संदिधान न बने तब तक गवर्नर जनरल की ततकालीन इस्तिती बनी रहे और अंग्रेज ही भारत की रफ्षा के लिए उत्तरताई हों जैसा कि पंडित जबाहल लाल नहरू ने कहा था संकालीन सरकार का ठाचा उसी प्रकार रहेगा और वाइस्ताई के निरंकुष्ता बनी रहेगी और हम में से कुछ लोग वर्दी पहन कर उसके सेवक बन जाएंगी तरथा अलपाहार ग्रिहों इत्यादी की देखभाल करना आरंभ कर देंगे। गुष्णा से किसी को भी संतोष नहीं हुआ। प्रत्येक दलने भिन भिन कारणों से इसको अपर्याप्त माना। कॉंग्रेस को इसके अंतरीम प्रबंध से असंतोष था। इसे इसके रक्षा संबंधी प्रस्ताव स्वीकार नहीं थे। जिन तत्व पर ये बाचीत वो थी कि कॉंग्रेस को इस बात काभी और चारिक आश्वासन नहीं मिला कि इस बीच गवर्नर जनरल मंत्रियों के कहने पर तथा संविधानिक मुख्या के रूप में कारी करेगा। इसी प्रकार वो भारतिये प्रांतों के अलग होने को स्वीकार करने को तयार नहीं थी। यहीं विचार हिंदू महासभा के थे। सरतीज बहादूर जप्रू और श्रीट जयकर भी इस बुंटवारे के पक्ष में नहीं थे। सिख भी पंजाब को भारत से अलग किये जाने के पक्ष में नहीं थे। इस प्रकार पिछडी हुई जाथियां भी अपने लिए सनक्ष लिए कि उसमें इसपष्ट पाकिस्तान बनाय जाने की बात नहीं कही गई थी। इन त्रोठियों के अतिरिक्त अंग्रेजों का ये भी कहना था कि ये योजना अगस्त 1940 की योजना का ही रूप है जिसको अधिक इसपष्ट किया गया है। इसका उत्देश उस पुराने प् बहुत निराशा हुई क्योंकि ऐसा लगा कि अंग्रेजों का उद्देश शक्ति का हस्तांतरन करना नहीं है। इसी प्रकार प्रांतों के प्रिथकी करण की प्रकरिया भी इस प्रकार के थी। जिसमें पंजाब और बंगाल में हिंदूों की परिस्थिती बहुत ही डावा डोल हो जाते थी। इसके अतिरिक्त उत्तरदायत्व का हस्तांतरन करते समय संथी किस्ते होगी उस संथी की व्याख्या तथा उसको लागू करने का अधिकार किसका होगा ये सभी इसपष्ट नहीं था। ये इसपष्ट योजना जिसमें कृट्स का नाम चुड़ गया है क केवल सभी भारतियों की युध में साहिता प्राप्त करने का एक उपाय मात्र लगता था। एक शुध भावना से किया हुआ भारती ये समस्या का हल नहीं था। जैसा कि प्रोफेसर हेरल्ड जे लास्की ने कहा था इस समस्ते प्राकरिया में केवल एक ही अच्छी बात थी वो थी सर स्टेफर्ड क्रिप्स का स्वैम जाना जिसके लिए श्री एकली कुश्रय मिलना चाहिए। इसमें बहुत जल्दी की गई इसने सर स्टेफर्ड क्रिप्स का ये कहना कि इसे स्वीकार करो अत्वा छोड़ दो और वापिस लोटने पर ये कहना कि ये प्रस्ताव सम इतिन्स के संबंधों की भारत आंगल संबंधों से तुलना किया करते ही। प्राया क्रिप्स शिष्ट मंडल की प्रस्तावों को पून तया असपल समझा जाता है। परंत युद्ध के जीतने पर वही तूटते हुए बैंक पर उतर तिथिये चेक की होंडी सकारित हो गई। प्रिष्ट 411 भारत छोड़ों प्रस्ताव और अगस्त 1942 का विद्रु हो। ट्रेप्स शिष्ट मंडल की असपलता से सभी को निराशा हुई। अभी तक कॉंग्रेस ने कोई ऐसा कार्य नहीं किया था सिवाए संविधान सभा की मांग के, जिससे अंग्रेजों को परिशानी हो। परंतो अब जबकि जापान लगभग देश के द्वार पर खड़ा था, कॉंग्रेस चुप नहीं रह सकती थी। गांधी जी ने अब अप्रैल 1942 में अंग्रेजों के सू व्यवस्ति धंग से भारत से चले जाने की बात गही। उनके अनुसार जो भी हो अब भारतियों और अंग्रेजों की कुशलता इसी मिथी के अंग्रेज भारत से चले जाएं। अब भारत छोडों का नारा प्रसित हो गया। दस मईए 1942 के हरीजन में उन्होंने लिखा कि भारत ने अंग्रेजों की उपस्थिती जा पानियों को भारत पर आकरमन करने का निमंदरन है। उनके जाने से ये लोग समप्थ हो जाएगा। इसी प्रकार कुछी दिन पश्चात उन्होंने उसी पत्र में लिखा कि भारत को ईश्वर के हाथों में अत्वा अराजक्ता में छोड़ दो। तब सभी दल कुट्टों की भांती लड़ेंगे और जब वास्तविक उतरदाय इत्वसिर पर पड़ेगा तो स्वेम वास्तविक समझाता कर लेंगे। इसी प्रकार 14 जुलाई 1942 को कॉंग्रेस कारीकारिने ने अंग्रेजों को चले जाने का प्रस्ताव पारित किया और इस पश्च कहा कि यदि ये अपील स्विकरत नहीं होती तो हम लोग महत्मा गांध कॉंग्रेस कमीटी की पैठत में इस प्रस्ताव का समर्थन हुआ और ये कहा गया कि भारत में अंग्रेजी राजी की समाप्ति भारत और सैंफ्ति राश्ट्रों दोनों की हित्ने है इस राजी की बने रहना भारत के लिए अपमान जनक है और उसे दिन प्रतितिन श्यून क और उसी अपने रक्षा के असमर्थ बनाता जा रहा है। और संसार की स्वतंतरता में भी योगदान देने में बाधा है। पत्ती इत्यादी की हानी हुई, गोलियां चली। यद्यपी कॉंग्रेस की नेताओं ने इसके लिए कोई उत्तरदायत पस्विकार नहीं किया, परंतो ये मानना कछिन है कि वे पून तया अनभिग्य थी। अत्वा उनकी अनुमती के बिना ये सब कुछ हुआ। और समस्त भारत के मुसल्मानों को ये कहा कि पाकिस्तान ही मुसल्मानों का राश्ट्रिय उत्तेशी है। लेग ने भी 26 अप्रेल 1943 को इसका समर्थन कर दिया। 1945 की वेविल यूजना अक्टूबर 1943 में लौर्ड लिन नितगो के इस्थान पर लौर्ड वेविल भारत के कवर्नर जनरल नियुक्त हुए। उन्होंने गतिरोध को समाप्त करने का एक और प्रैत्म किया। मार्च 1945 में वो इंग्लैंड विचार विमर्ष के लिए कए। 14 जून को उन्होंने अपने विचार विमर्ष के परिनामों से जनुता को एक रेडियो प्रसारन द्वारा अवगत कराया। भारत राज सचिव लौड एमरी ने कॉमन सभा में भी इसी प्रकार का वक्त दवी दिया और ये कहा कि मार्च 1942 का प्रस्ताव पून रुपेन फिर भी उपस्तित था। उसने जब तक नया सम्विधान न बने वाइसराई की कारिकारने के पुनरगठन का प्रस्ताव किया। प्रिष्ठ 412 गवर्नर जनरल और मुख्य सेनपती के अतिरिप सभी सदस्य भारतिये राजनैतिक नेताओं में से ले लिये जाएंगी। उस परिशत में मुसल्मान और स्वर्ण हिंदू बराबर बराबर होंगी। यदिती गवर्नर जनरल का निश्यधा धिकार समाप्त न भारतियों को सौंब दिये जाएंगे। राजनैतिक दलों की एक सम्मिलत सभा बुलाई जाएगी ताकि कारेकारनी के नियुक्ति के लिए एक सर्व सम्मत सूची प्रस्तुत की जा सके और यदि सर्व सम्मती न हो पाई तो प्रिथक प्रिथक सूचियां जिनसे ऐसे इसी प्रकार उन प्रांतों में जहां मंत्री परिशदें भंग हो गई थी और गवर्नर अपने पारशदों की साहता से कारे कर रहे थे वहां भी मिली जुली सरकारें इस्थापित हो जाएंगी। कांग्रेस कारेकारनी के सदस से जेलों से छोड़ दिये गए और जोही शिम प्रत्राय को जिन नहाज वेवेल से मिले और इस बात पर भल दिया कि मुस्लिम लीग कोही समस्त मुसलमानों का प्रत धर्द्रत्त्व माना जाए और Waisenheid के सुची में मुसलिम लीग से बाहर का कोई मुसलमान नहीं होना चाहिए. इसको वेवेल ने सवीकार नहीं किया, न इन दिन बश्चाद वेवेल ने शुमला सम्मिलन को असफल कहकर समाप कर दिया। इस असफलता के लिए वेवेल और जिन्नह आंशिक रूप में उत्तर दाई थे। जैसा कि जिन्नह ने समाचार पत्र सम्मिलन में कहा, ये वेवेल योजना हमारे लिए एक बंदा था, इससे हम लोग मारे जाते, प्रस्तावित कारी कारिने में हमारी संख्या एक बटे तीन रह जाती, क्योंकि अन्य अल्पसंख्यक वर्ग, अनसूचित जातियां, सिख और इसाईयों के प्रतेनिधी होने थे। और सबसे महत्व पूर्ण ये बात थी कि पंजाब से मलिक खिजर हयात खां जो संखवादी दल के थे और मुस्लिम लीग नहीं थी, वेवेल उन्ही रखने पर हट करते थे। कांग्रेस के अध्यक्ष मौलाना अबुल कलाम आजाद ने इस गतिरोध का उत्तरदाइत्व पूनताया जिन्ह पर डाला। ये भी ठीक है कि कुछ अंश तक उत्तरदाइत्व वेवेल का भी था। उन्हें भारतीय नेताओं से सलहा करके ही अपनी परिशत की रचना करनी संभवता कुछ परिवर्तनों के साथ कांग्रेसी नेता उस्सूजी को स्वीकार कर लेते, दूसरे उसे मुस्लिम लीग को इस योजना को अस्वीकार करने की और उन्नती के मार्ग में रुकावट डालने की अनुमती नहीं देनी जाए थी। गांठी जी भी जो कृप्स यो को इस बात का विश्वास दिलाया था कि किसी भी दल को इस योजना में केवल जान बूच कर बाधा डालने की अनुमती नहीं दी जाएगी। परन्तु ऐसा लगता है कि अन्त समय में उन्हें कुछ और आदेश मिले थे। परन्तु शिमला सम्मेलन का एक परिनाम ये हुआ क जिन्हा की स्थिती और भी सूद्र हो गई और 1945 से 46 के मर्धी के चुनाओं में ये इसपश्ट हो गई। कुछ आलोचकों का विचार है कि शिमला सम्मेलन चर्चिल की सरकार पर लेबर बार्टी की संभावित विजए अत्वारूस के दबाओ के कारण हुआ जैसा कि क्रिप् 1945 से 46 के चुनाओं शिमला सम्मेलन के विफल होने से भारत में बहुत निराशा हुई परंतो शेग ही आशा की एक और किरन दिखाई थी। के पहस्चात अंतराश्ट्रिय जटलताएं उत्पन हुई और दिल्ली के लाल किले में सुभाष बोस की भारतिय राश्ट्रिय सेना के तीन अफसरों के विरुध कोर्ट मार्शल में मुकद में चले। कांग्रिस ने उन अफसरों का पक्ष लिया और इन अफसरों के आदर् की घोशना की गई कि भारत में केंद्रिय तथा प्रांतिय चुनाओ कराये जाएंगे और लाउड वेविल लंदन जाएंगे। 44 के प्रस्ताव अभी भी विद्धिमान है और अंग्रीज सरकार उनहीं के अनुसार सब कार्य कर रही है। इसके पश्चार 4 दिसंबर को लौड पैथिक लौरेंस में लौड सभा में एक वक्ता विद्या जिसमें कहा कि प्रस्तावों के पूर्ण महत्व को समझा नहीं गय और अंग्रीज सरकार समिधान सभा के गठन को बहुत महत्व देती है। उन्होंने भारत में सामराज संसदिय शिष्ट मंडल के तत्पत्धान ने एक संसदिय शिष्ट मंडल भीजने का सुचाब दिया। परंत पुन्हा ये इसपश्ट कर दिया कि इस शिष्ट मंडल को अंग्रीजों को किसी नीती दिशेश का अनुसरन करने पर बात ही करने का अधिकार नहीं होगा। लॉर्ड वेविल ने 10 दिसंबर 1945 को कलकत्ता में संयुक्त व्यापार मंडल की वार्शिक सभा में ये कहा कि भारत छोड़ो एक जादू नहीं है, अभी तु सद्भाव, सहक अभारता तथा धैरे की आवशक्ता है। परंतो फिर भी वो केवल सिंध और बंगाल में ही मंत्री मंडल बना सकी। पंजाब में यद्देपी मुस्लिम लीग सबसे बड़े दल के रूप में आगे आई। परंतो हिंदू सिख और यूनियनिस्ट दल के हिंदू और मुसल्मान विधाईकों ने एक मिला जुला मंत् खिजर हयात खां के नित्रत्व में बनाया शेश आसाम, बिहार, यूपी, उत्तर पशिमी सीमा प्रांत, बंबई, मत्रास, मत्य प्रांत और उडिसा में कॉंग्रिस के मंत्री मंडल बनाये गए। संसत का शिष्ट मंडल 1946 की जनवरी में भारत आया, जब चुनाओ हो रहे थे और उसने राजनेतिक स्थिती का प्रेतेक्ष अथयन किया। 1946 मंत्री मंडल ये शिष्ट मंडल योजना 19 परवरी 1946 को लौर्ड पैथिक लौरिंस ने हाउस अफ लौर्ड में खुशना की कि मंत्री मंडल का शिष्ट मंडल जिसमें वो स्वैम, सरिस्टेफर्ड क्रिप्स और एवी एलेक्सेंडर होंगे, भारत जाएगा ताकि वाइस्ट्राइक के साहता से भारतिये नेताओं से गाजनेतिक मामलों पर बाचीत कर सके। इसी घोशना पर वाद विवाद में बोलते हुए प्रधान मंत्री एकली ने कहा कि हम अल्प संख्यकों की अधिकारों से भली भाती जाग रुखें और चाहते हैं कि अल्प संख्यक बिना भय के रह सकें। परन्तों हम ये भी स्वी आगत नीती में मूल भूत परिवर्थन आ गया था। शिष्ट मंडल 24 मार्च 1946 को दिल्ली पहुँचा और भारत के भिन भिन राजनेतिक दलों से लंबी बाचीत की। चूंकि लीग और कॉंग्रेस में भारत की एकता अत्वा बंटवारे के विशे में समझाता नहीं हो सका इसलिए शिष्ट मंडल ने अपनी ओर से संविधानिक समस्या का हल प्रस्तक किया। ये प्रस्ताव लौड वेविल और मंत्री मंडल ये शिष्ट मंडल ने एक सईंत वक्तावि में 16 मई 1946 को प्रकाशिक किया। लंबे समय की यूजना के रूप में उन्होंने पाकिस्तान क कि मांग को कई कारणों से अस्विकार कर दिया। पहला ये कि पाकिस्तान बनने से उन अलप संख्यकों की समस्या जो मुसल्मान नहीं है वो हल नहीं होगी। प्रिष्ट 414 ये लोग उत्तर बश्चिमिक शेत्र में समस्तर जन संख्या का 37.93 प्रतिशत होंगे और उत्तर प पाकिस्तान में सम्मिलित करने का कोई तर्क नहीं है। वास्तम में ये सभी तर्क जो पाकिस्तान बनाने के पक्ष में दिये जाते थे वही उसकी विरुध भी दिये जो हो सकते थे। पंजाब और बंगाल का बंटवारा करके एक छोटा सा पाकिस्तान बनाने का कोई लाभ और ये सब इन प्रांतों के वासियों की इच्छों के विरुध होगा। दूसरे, भारत के संचार और डाकतार व्यवस्था को बांटने का कोई लाब नहीं होगा। तीसरे, सेना को बांटने से देश को बहुत थानी होगी। और चौथे, रियासतों का एक अत्पा दूसरे संग में सम्मिलत होना बहुत कठिन होगा। पुनश्च, पाकिस्तान के दो भागों की एक दूसरे से 700 मील की दूरी उसकी हित में नहीं होगी। और योध तथशान्ति के स्थिती में संचार व्यवस्ता भारत के सद्भाव पर ही निर्भर होगी। वास्तों में ये सभी तर्क ठीक थे और देश के बंटवारे के विरुथ थे। अतैव शिष्ट मंडल ने ये सुचाव दिया कि केंद्र एक हो जो की निश्चित विशयों पर नियंत्रन रखे। संभवता उनके मन में 1866 में आस्ट्रिया, हंग्री में इस्थापित, दोहरी राजशाही और संग का विचार था। शिष्ट मंडल ने सुचाया कि भारती ये संविधान इस प्रकार का होना चाहिए। इस संग की कारिकारिनी और विधान मंडल में ब्रिटिश भारत और रियासतों के प्रतिनिधी होने चाहिए, किसी महत्वपून संप्रतायक वक्ष पर ये आवश्यक हो कि विधान मंडल में दोनों मुख्य संप्रतायों की विधायक अलग-अलग मत दे कर उसका समर्थन करे 3. प्रांतों को केंद्रिय विशयों को छोड़ कर शेष सभी मामलों में पोन स्वायतता प्राप्त हो और शेष शक्तियां उन्हीं के पास हो 4. प्रांतों को छोटे अथ्वा बड़े गुट बनाने का अधिकार हो और इन गुटों को क्या-क्या अधिकार होंगे इसका निर्णे वे स्वैम ही करेंगे 5. मद्रास, बंबई, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, विहार और उडिसा के 6 हिंदू बहु संख्यक प्रांत गुट अ में होंगे और उत्तर पश्यम के मुस्लिम बहु संख्यक प्रांत, पंजाब सीमा प्रांत और सिंध गुट, वीमे और बंगाल तथा आसाम गुट सा में मुख्य आयुक्त के प्रांत दिली, अजमीर, मारवाड और कुर्ग गुट, आ में और ब्लोचिस्तान गुट बह में सम्मिलित होंगे प्रांतों को पूर्ण स्वायतता का देना एक प्रकार से पाकिस्तान का सार था यह इस पश्ट था कि गुट, व, और स, मुस्लिमों के आधिपत्य में होगे मंत्री मंडलिय शिष्ट मंडल मुख्य कारी सम्मिधान सभा अर्थात भारतियों द्वारा अपना सम्मिधान बनाने के कारे को आरंभ करना था ये संविधान सभा प्राम्तिय विधान सभाओं द्वारा चुनी जानी थी, क्योंकि यदि व्यस्क मत अधिकार के अधिकार पर चुनी जाती, तो समय बहुत लगता। प्रांतिय विधान सभा के सदस्यों को तीन भागों में बाटा जाना था, सामान्य, मुस्लिम और सिख और प्रतेग भाग अपने अपने प्रतिनिथी, अनुपाती प्रतिनिथित्व प्रणाली द्वारा चुनेगा। कवर्नरों के प्रांतों में भेन भेन संप्रतायों को प्रतिनिथी, उनकी जनसंख्या के अनुपात से मिलने थी, और लगभग दस लाख लोगों के लिए एक प्रतिनिथी होना था, मुख्य आयुक्तों के प्रांतों में प्रबंध भेन था, गुट अ के प्रांतों में सामाने को 166 इस्थान दिये गए और मुसल्मानों को 20 इस्थान गुट ब में सामाने को 9, मुसल्मानों को 22 और सिखों को 4 तथा गुट स में सामाने को 34 और मुसल्मानों को 36 इस्थान दिये गए थे इन 292 सदस्यों में 4 सदस्य, 4 मुख्य आयुक्तों के प्रांतों से आने थी और 93 सदस्य भारतिय रियासतों से आने थी इनका चयन विचार विमर्ष त्वारा किया जाना था इस प्रकार की गठित सम्विथान सभात तीन गुटों के अनसार तीन भागों में बाटी जानी थी। जट्येक भाग अपने अपने प्रांतों के लिए सम्विथान बनाएगा और ये भी निश्य करेगा कि अपने गुट के लिए सम्विथान बनाना भी है अत्वा नहीं। तीनो भाग सम्मिलत रूप से संघी या संविथान बनाएंगे। नागरिकों, अल्प संचकों, जन जातियों तथा अपवर्जित शेत्रों के अधिकारों के विशे में परामर्ष दात्री समीती होने थी। प्रिष्ठ 415 गुटों और संघ की संविथान में एक प्रबंध ये भी था कि प्राम्तों को ये अधिकार था कि प्रतेक तस वर्ष के पश्चात संविथान की शर्टों पर पुनर विचार करने की मांग कर सके। भारतीय रियासतों के विशे में शिष्ट मंडल ने ये कहा कि जोही संविथान अस्तित्व में आ जाएगा त्योही अंग्रेजों की सरवोचिता समाप्थ हो जाएगी अर्थात जो भी अधिकार रियासतों ने अंग्रेजों को दे दिये थे। वे सब भी उन्हें पुनह प्राप्त हो जाएंगेा और अंग्रेजों और रियासतों के बीच राजनियतिक संबन्द समाथ हो जाएंगे। इस योजना का मुखे गुण ये था कि सम्निथान सभा लोकतंत्रबादी सिधान्त जनसंख्या पर आधारित था और पूराना गुरुत्व का सिधान्त समाप्थो गया था। इस सरकार अत्वा यूरोपिय अधिकारी कोई नहीं थे और प्रांतिय विथान सभाओं में भी मत डालने के समय यूरोपिय सदस्यों को अनुपस्थित रहना था। कार्य में किसी प्रकार की बाधा नहीं डाली गई और उसे अपनी इच्छानुसार कारे करने दिया गया। इस योजना के अवगुणों में मुखेता ये थी एक मुसलिम अलपसंख्यकों की हितों की रख्षा तो की गई थी परंतु पंजाब ने सिखों की हितों की नहीं। दो, प्रांतों के गोटों की विशय में भी मत भेट थे। लीग समश्ती थी कि गोट बनाना आवशक है परंतों कॉंग्रेसी समश्ते थे कि वो वैकल्पिक है और अंत ने अंग्रेजों ने भी कॉंग्रेसी विचार का समर्थन किया। तीन, सम्विधान बनाने की श्रिंखला भी विचितर सी थी। पहले गुट और प्रांतों का सम्विधान बनाओ फिर केंदर का और इस प्रकार गाड़ी घोड़े के आगे जोदती गई थी। सम्विधान सभा की चुनाव और एक राष्ट्रिय सरकार का कठन। बहत अनिच्छा के साथ कॉंग्रेस और लीग ने मंत्री मंडलिय शिष्ट मंडल की योजना स्वी कार कर ली। कॉंग्रेस प्रांतों की कुट बनाने पर प्रसन थी और लीग पाकिस्तान के न मानने पर। शिष्ट मंडल ने लाटने से पूर्व एक घोशना की कि उन्हें संतूश है कि सम्विधान बनाने कार्य प्रमुख राजनेतिक दलों के सायोग से चलता रहेगा, परंतु उन्हें खेट था कि कुछ बाधाओं की कारण बहुदालिय अंतरीम सरकार नहीं बन सकी। उन्होंने आशा व्यक्त की कि संभवताह ऐसा सम्विधान सभा के चुनाओं के वहश्यात हो सकेगा, जिन नहां अंतरीम सरकार बनाने को इस्थागित करने से बहुत अप्रसन हुए और उन्होंने वाइसराय पर अपने वचनों से फिर जाने का दोश रखाया। दूसरी और सम्विधान सभा के चुनाओं में कांग्रिस ने 214 सामानिय इस्थानों में से 205 इस्थान प्राप्त कर लिए। उन्हें चार सिख सदस्यों का भी समर्थन प्राप्त था। मुस्लिम लीग को 38 मुस्लिम इस्थानों में से 73 इस्थान मिले और इस प्रकार जिन्हा ने अनभव किया कि 296 सदस्यों सम्विधान सभा में उसके पास तो केवल 73 इस्थान होंगे जो की 25 प्रतिशत से भी कम थे और इस प्रकार वो पून्टाया आच्छादित हो जाएगा जट ही 39 जून 1946 को लीग ने शिष्थ मंडल योजना को अस्वीकार कर दिया और यही नहीं अभी थू एक और सीथी कारिवाही का प्रस्ताव पारित किया जिसमें उन्होंने अंग्रेजों और कांग्रेस दोनों को अविश्वस्निया कहा और कहा कि अब समय आ गया है कि पाक प्रिष्थ 416 उस दिन कलकत्ता में जो उस समय मुस्लिम लीग सरकार के अधीन था सहस्तरों के संख्या में हिंदू लूटे और मारे गए और नगर विधवन्ष कर दिये गए इसके प्रतिकार के रूप में हिंदू बहु संख्यक प्रांथ बिहार के मुसल्मानों पर अत्याचार हुआ उसके प्रतिकार की रूप में पूर्वी बंगाल में नौखाली और टिपडाह में हिंदूों पर अत्याचार हुए फिर योपी और बंबई में सामप्रताइक तंगे हुए बंगाल में प्रांथ के बंटवारे के लिए हिंदूों ने आंदूलन आरंब किया क्योंकि उन्हें डर हो गया था कि वे मुस्लिम बहु संख्या के राजे में पिस जाएंगे इधर वाइसराय ने कांग्रेस के प्रधान पंडित जबाहलाल नहरू को एक अंतरिम सरकार बनाने का अन्में मन्तर्ण दिया यद्यपे मुस्लिम लीग को भी इस सरकार में सम्मिलित होने को कहा गया परन्तो उसने अस्विकार कर दिया अतैव अंतरिम सरकार में आरंब में केवल कांग्रेस के ही मनुनीत किये हुए व्यक्ती थे जिनमें बंडित नहरू के नित्रत्व में एक सिख, एक इसाई, एक पारसी, तीन मुसल्मान तथा एक अनसूचित जाती से और शेश, पांच स्वर्ण हिंदु थे आरंब में तो जिन्हा ने सरकार में सम्मिलित होने से मना ही कर दी थी परन्तो बारिस्त्राय के पुनह सुझाव देने पर उसने मुसल्मानों के हितों के रख्षा करने के लिए 13 अक्टूबर के प्रस्ताव द्वारा इसमें सम्मिलित होना स्वीकार कर लिया और चार मुसल्मान और एक अनसूचित जाती अव्यक्ती